हाँ जी guys, a very warm welcome to all of you in our channel that is EduMandala. तो आज हम करेंगे Indian History One Liners और टॉपिक हमारा होगा Indus Valley Civilization और इसमें हम 50 बेस्ट वन लाइनर्स करेंगे। मतलब इसका क्या है कि ऐसे वन लाइनर्स होंगे कि आपको अगर कोई क्वेश्चन Indus Valley Civilization से पूछा जाता है, सिंधु घाटी सभ्यता से पूछा जाता है, तो आप तो आप उसको आराम से आंसर कर पाओगे। तो चलिए देखते हैं। पहला है what are the other names of Indus civilization. सिंधु घाटी सभ्यता के और नाम क्या हैं? क्या नाम है? Indus Valley Civilization भी बोल देते हैं, इंदस सरस्वती सिविलाइजेशन और Harappan Civilization भी बोल दिया जाता है। What is the most accepted period of Harappan civilization? जो हड़प्पन सभ्यता का सबसे एक्सेप्टेड पीरियड, जो मैच्योर फेज है, वो कौन से पीरियड को माना गया है? वो माना गया है 2500 से 1750 BCE। To which age Harappan civilization belongs? किस एज को हड़प्पन सभ्यता बिलोंग करती है? तो देखिए ब्रॉन्ज एज, उस टाइम पे जो ब्रॉन्ज है वो नॉन था, आयरन की अभी डिस्कवरी नहीं हुई थी, इसलिए इसको ब्रॉन्ज एज सिविलाइजेशन भी बोल देते हैं। Indus Valley Civilization was spread over, कहां कहां पे फैली हुई थी? Sindh, Balochistan, Punjab, Haryana, Rajasthan, Gujarat, western UP, northern Maharashtra. आज के ये जो प्रेजेंट डे रीजन्स हैं, इन रीजन्स में आपकी Indus Valley Civilization, सिंधु घाटी सभ्यता फैली हुई थी। Geographical expanse. Northern most site of Indus civilization in India, सिंधु घाटी सभ्यता की नॉर्दर्न मोस्ट सबसे उत्तरी साइट कौन सी है भारत में? यह है मंड, जम्मू एंड कश्मीर में। ठीक है जी, इंपॉर्टेंट है। Southern most site of Indus civilization, सबसे दक्षिण में कौन सी साइट है इंडस सिविलाइजेशन की? दैमाबाद, महाराष्ट्र में। ठीक है जी, दैमाबाद आज के प्रेजेंट डे महाराष्ट्र में है। Eastern most site of Indus civilization, सबसे पूर्वी इंडस सिविलाइजेशन साइट कौन सी है? आलमगीरपुर, जो आपका प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद आ जाता है western most site of Indus civilization, सबसे पश्चिमी साइट कौन सी है इंडस सिविलाइजेशन की? वो आपकी है सुटका जंडोर। ये सुटका जंडोर कहाँ पे है? ये आज के present day Pakistan Iran border के पास है। Largest site of Indus civilization, अब तक की सबसे बड़ी साइट कौन सी डिस्कवर करी गई है? राखी घड़ी, हरियाणा में जो साइट है आपकी, that is the largest site of Indus civilization. Next है what was the name of first Indus Valley Civilization site to be discovered. पहले, पहली साइट जो डिस्कवर करी गई थी इंडस, वो कौन सी है? वो आपकी है हड़प्पा। तभी तो इसको हड़प्पन सभ्यता बोल देते हैं। जो जो सिविलाइजेशन की पहली टाइप साइट डिस्कवर होती है कन्वेंशन है हिस्ट्री में कि उस सिविलाइजेशन को उस टाइप साइट के जगह के नाम से भी जाना जाता है, तभी इसको हम सिंधु घाटी सभ्यता को Harappan Civilization भी बोल देते हैं। हड़प्पा कहाँ पे है आज के, आज के प्रेजेंट डे पंजाब। पंजाब कौन से वाला, भारत वाला नहीं पाकिस्तान वाला। Harappa is situated at the banks of, कौन सी नदी के बैंक्स पे हड़प्पा सिचुएटेड है? रिवर रावी। अब आप कहोगे सर हम तो सिंधु घाटी सभ्यता पढ़ रहे हैं, इंदस वैली जो छोटे होते समय बचाया, बताया जाता है कि इंदस नदी के आसपास जो, जो सिविलाइजेशन थी उसको Harappan Civilization या Indus Valley Civilization बोल देते हैं, तो रावी कैसे इसका आंसर हो गया? तो गाइस रावी ऐसे हुआ कि हड़प्पा एक साइट है और Ravi is a tributary of Indus, tributary है इंदस की। हम सभ्यता की बात नहीं कर रहे, सभ्यता के अंदर एक साइट की बात कर रहे हैं जो रावी नदी के बैंक्स पे है, और Ravi in fact is a tributary of your Indus. Harappa was excavated by, Harappan जो साइट थी उसकी खुदाई किसने की? उसकी खुदाई की दयाराम साहनी ने, ठीक है जी। D R Sahni was the archaeologist. Harappa was excavated in the year, कौन से साल में इसकी खुदाई हुई? 1921 में हुई। अब एक और साइट है मोहनजोदारो, जिसके बारे में आपने सुना होगा, बहुत ज्यादा पॉपुलर साइट है ये भी, ठीक है जी। ये कहां पे लोकेटेड है? ये आपकी सिंध पाकिस्तान में, जो सिंध प्रेजेंट डे पाकिस्तान में है वहां पे मोहनजोदारो लोकेटेड है। और ऑन द बैंक्स ऑफ किस किस नदी के बैंक्स पे है? रिवर इंदस। और ये मोहनजोदारो की साइट की खुदाई किसने करी थी? करी थी खुदाई आर डी बैनर्जी ने, आर्कियोलॉजिस्ट, जो प्रोमिनेंट आर्कियोलॉजिस्ट थे। Mohenjodaro was excavated in the year, किस साल में इसकी खुदाई हुई? इसकी खुदाई हुई 1922 में। Site of Chanhudaro is located in, Chanhudaro की साइट कहां पे है? चन्होदारो आज की फिर से सिंध में, पाकिस्तान में, ठीक है जी। Site of Chanhudaro is located on the banks of, कौन सी नदी के बैंक्स के ऊपर चन्होदारो है? रिवर इंदस, ठीक है जी। Site of Lothal was excavated by, जो लोथल की साइट थी वो उसकी खुदाई किसने करी थी? उसकी करी थी एस आर राव ने। Site of Lothal is located in, कहां पे लोकेटेड है लोथल की साइट? अहमदाबाद गुजरात में। Site of Lothal is located on the banks of, कौन सी नदी के बैंक्स पे है? River Bhogavo, Bhogavo. The site of Kalibangan is located in, Kalibangan कहां पे लोकेटेड है? आज के राजस्थान में। The site of Kalibangan is located on the banks of, किस नदी के बैंक्स के ऊपर कालीबंगा है? River Ghaggar. Site of Dholavira is located in, Dholavira कहां पे लोकेटेड है? Present day Gujarat. Site of Dholavira is, Dholavira is located on the banks of, कौन सी नदी के बैंक्स के ऊपर धोलावीरा लोकेटेड है, रिवर लूनी जो कच्छ में बहती है। Important things found at the site of Harappa. Harappa की साइट पे इंपॉर्टेंट चीजें कौन सी पाई गई? सबसे पहली बात तो ग्रेनरी पाई गई। ग्रेनरी क्या होता है? जहां पे दाने स्टोर किए जाते हैं, आपके सीरियल स्टोर किए जाते हैं। Important things found at the site of Mohenjodaro. Mohenjodaro की साइट पे क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें मिली हमें? एक तो ग्रेनरी मिली, एक ग्रेट बाथ मिली। ग्रेट बाथ जो रिचुअल बाथिंग के लिए, रिचुअल टाइप पे नहाने के लिए यूज होती थी। पशुपति शिवा सील, अगर आपने देखी है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं देखी तो नेट पे सर्च मार लीजिएगा। ये सील कहाँ, कौन सी साइट में मिली है जिसमें जो पशुपति शिवा जी दर्शाए गए हैं, वो साइट, ये जो सील है ये मिली है आपकी मोहनजोदारो में। ठीक है जी, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर पूछ लिया जाता है। Bronze image of a dancing girl was found at, bronze image जो डांसिंग गर्ल की है कहाँ पे मिली है? वो मिली है आपकी, वो भी मोहनजोदारो पे। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Statue of priest king was found at, priest king जो दाढ़ी वाले किंग थे, है ना, अगर आपने फोटो देखी हो, उनका स्टैचू कहां से, टूटा हुआ स्टैचू मिला है थोड़ा सा उनका, कहां से मिला है? वो भी आपका मोहनजोदारो से मिला है। Site of Lothal is known for the discovery of, Lothal की जो साइट है किस चीज के लिए जानी जाती है, किस चीज के लिए फेमस है? ये आपकी डॉकयार्ड के लिए फेमस, बंदरगाह जो है, सबसे पुरानी बंदरगाह लोथल में पाई गई है। Site of Kalibangan is known for the discovery of, Kalibangan की साइट किस चीज के लिए जानी जाती है? ये जानी जाती है प्लोड फील्ड के लिए। जो आपका फील्ड है उसको हल से मतलब आ, किया गया, जो करते हैं, मेरी हिंदी इतनी स्ट्रांग नहीं है तो प्लो करते हैं उसको, वो वो जो फील्ड है उसके अवशेष कहां से मिले हैं? कालीबंगा से मिले हैं। फायर अल्टर्स कहां से मिले हैं? फायर अल्टर्स जो होते हैं आपके, जैसे आज के टाइम में आप जब रिचुअल वर्शिप करते हो, वेदी लगाते हो, जो वेदी में जो सेक्रीफाइसेस करते हो, है ना, जो फायर को ऑफरिंग करते हो, वो उस टाइप के फायर अल्टर्स कहां पे मिले? वो मिले आपके कालीबंगा में। ये भी इंपॉर्टेंट है। Site of Dholavira is famous for, Dholavira की साइट किस चीज के लिए फेमस है? वाटर हार्नेसिंग सिस्टम के लिए। इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से जो पानी को हार्नेस करने का तरीका बनाया हुआ था। Indus valley sites were divided into, किन किन पार्ट्स में इंदस वैली साइट डिवाइडेड होती थी? दो पार्ट्स में, एक तो होता था सिटाडल, एक होता था लोअर टाउन। सिटाडल जो होता था वो थोड़ा सा ऊंचाई पे बना होता था, लोअर टाउन थोड़ी कम हाइट पे बना हुआ होता था। कौन सी ऐसी इंदस साइट है जो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है? वो आपकी है Dholavira. Indus sites town planning followed, जो टाउन प्लानिंग है इंदस की साइट्स में वो किस पैटर्न में है? वो आपकी ग्रिड पैटर्न में है, मतलब जो आपकी सड़कें हैं वो एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पे काटती हैं। तो Grid pattern. Main crops of Indus people, कौन कौन सी मेन क्रॉप्स थी जो इंदस पीपल लगाते थे? ये थी इनकी वीट एंड बार्ले, ठीक है जी। नेक्स्ट है आपका which metal was not known to Indus people. Indus people को कौन सा मेटल नहीं पता था? ऑफ कोर्स आयरन नहीं पता था, तभी इसको ब्रोंज एज की सिविलाइजेशन भी बोला जाता है। इंदस पीपल ट्रेडेड विद, किन किन लोगों के साथ ये ट्रेड करते थे? इनका अपना खुद में आपस में भी ट्रेड था, लेकिन फॉरेन ट्रेड भी था, जैसे मेसोपोटामिया या सुमेरियंस के साथ। मेसोपोटामियंस Indus Valley Civilization वाले रीजन को क्या बोलते थे? वो बोलते थे इसको Meluhha. Indus people procured gold from, उनके जो इंदस के लोग थे वो गोल्ड कहां से लाते थे? वो लाते थे आपके कोलार माइंस जो कर्नाटका में हैं। Indus people procured copper from, copper कहां से लाते थे वो? खेतरी माइंस राजस्थान से, ठीक है जी। उसके बाद Indus people procured tin and lapis lazuli. Lapis lazuli semi precious stone होता है। कहां से प्रोक्योर होती थी ये दोनों चीजें? ये प्रोक्योर होती थी आपकी अफगानिस्तान से। इंदस पीपल वर्शिप्ड, किसको वर्शिप करते थे? पशुपति शिवा को और मदर गोडेस को। इंदस पीपल रोट ऑन, किस चीज पे लिखते थे? सील्स पे लिखते थे, ठीक है जी, पोट्री और सील्स, अपने बर्तनों पे भी लिखते थे। Indus people script was written in which style, किस स्टाइल में उनकी स्क्रिप्ट थी? वो बोस्ट्रोफेडन में। बोस्ट्रोफेडन का मतलब क्या है कि जब आप लिखते हो, जैसे आज हम लिखते हैं ये लाइन लिखी और उसके बाद नेक्स्ट लाइन यहां से शुरू हो गई, लेकिन बोस्ट्रोफेडन स्टाइल क्या है कि यहां से ऐसे लिखते गए और फिर ऐसे आ गए और फिर इधर से इधर शुरू हो गए, मतलब जहां से लाइन खत्म हुई उधर से वहीं से लाइन शुरू करके फिर नेक्स्ट लाइन का एंड कर देना, ठीक है जी। Indus people, Indus civilization declined after, कब डिक्लाइन हुआ इनका पतन कब हुआ? 1750 बीसीई के बाद। तो अब ये तो 50 बेस्ट वन लाइनर थे, कुछ करंट अफेयर भी हैं Harappan Civilization के साथ जुड़े हुए जो न्यूज में रहे हैं, वो भी देख लेते हैं, पांच हैं वो भी। World's largest museum of Harappan culture is coming up in, जो लार्जेस्ट म्यूजियम है हड़प्पन सभ्यता का वो कहां पे आ रहा है? राखीगढ़ी हरियाणा में आ रहा है, जो लार्जेस्ट साइट है। National maritime heritage complex is being built at, national maritime heritage complex बन रहा है एक हड़प्पन साइट पे। कौन सी हड़प्पन साइट है वो? लोथल, क्योंकि लोथल में ही हमें बंदरगाह मिली थी, तो नेचुरल है कि मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स वहां पे ही बनेगा। लोथल इज इन गुजरात। क्या शोकेस करेगा ये national maritime maritime heritage complex? किस चीज के लिए बनाया जा रहा है? To showcase India's rich and diverse maritime heritage. Recently दो साइट्स हैं जिनको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का आपको इनको सम्मान मिला है, नॉमिनेट की गई हैं। वो कौन सी है? लोथल और उसकी बंदरगाह, और दूसरी साइट कौन सी है? धोलावीरा। ये दोनों साइट्स कहां पे हैं? दोनों गुजरात में हैं। Recently excavations have been made at mound number three, यहाँ पे ऑन नहीं आएगा, sorry for the mistake, mound number three of which Harappan site. जो माउंड नंबर तीन है किसी हड़प्पन साइट का, वो भी खोदा जा रहा है। वो कौन सी हड़प्पन साइट है? वो आपकी है राखी गढ़ी, हरियाणा में। तो ये आ, इसके करंट अफेयर्स थे। और ये डिस्कशन अगर आपको ठीक लगी तो do ensure that you like it, share it with your friends and also ensure that you subscribe to our channel. और ये एक तरह से पूरी डिटेल में आपकी Indus Valley Civilization 55 One Liners में हमने कवर कर ली। अगर आपको डिटेल्ड पीडीएफ चाहिए इस डिस्कशन की, आप इस Telegram चैनल पे ज्वाइन कर सकते हो। ये जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा वीडियो के, चेक करिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स और लिंक पे क्लिक करिए और हमारे Telegram चैनल के साथ जुड़िए ताकि आपको डिटेल्ड पीडीएफ भी इस डिस्कशन की मिल सके। नेक्स्ट हम कवर करेंगे आपका वैदिक एज वन लाइनर्स की फॉर्म में। तो तब तक के लिए बने रहिएगा चैनल पे। Thank you, have a very nice day ahead.